Dosto ish video mein main आपको बताने वाला हूं कि अपने लैपटॉप या Computer mein pendrive kaise use करें। अगर आपके पास Pendrive है और आप इसको अपने लैपटॉप में यूज़ करना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ बताऊंगा कि आप Pendrive को अपने लैपटॉप या Computer में किस किस प्रकार से इस्तेमाल कर सकते हैं, बेसिक टू एडवांस। अगर आप पहली बार Pendrive use कर रहे हैं या आपको Pendrive use करना नहीं आता है तो इस वीडियो को एंड तक देख लीजिए। इसके बाद आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों Pendrive दरअसल एक प्रकार का स्टोरेज डिवाइस होता है। जिस प्रकार से आप अपने मोबाइल में एसडी कार्ड लगाते हैं उसी प्रकार से एक अलग से Pendrive आता है जिसको आप अपने लैपटॉप या Computer में लगा सकते हैं और इसमें आप मूवी, गाना, कोई भी डॉक्यूमेंट वगैरह डाल सकते हैं। ये जो अभी मैं Pendrive लिया हूँ ये है सैनडिस्क का Pendrive. अगर आपके पास Pendrive नहीं है तो मैंने बेस्ट पेन ड्राइव्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। सैनडिस्क का जो Pendrive आता है वो बहुत ही बेस्ट होता है। तो मैंने सोलह जी बी, बत्तीस जी बी, चौंसठ जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी बी और दो सौ छप्पन जी बी सबका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। बेस्ट प्रोडक्ट है, वहाँ से आप क्लिक करके Pendrive को बाई कर सकते हैं। वो मेरा एफिलिएट लिंक है, वहाँ से आप बाई करेंगे तो मुझे भी थोड़ा सा प्रॉफिट हो जाएगा। और अगर आप Pendrive बाई कर रहे हैं तो मैं कहूँगा कि आप चौंसठ जी बी का बाई कर लीजिए या बत्तीस जी बी का कीजिए, थोड़ा ज़्यादा कीजिए, क्योंकि जब आप ज़्यादा जी बी का Pendrive बाई करते हैं तो आपका पैसा उतना ज़्यादा नहीं लगता है। जब आप कम जी बी का बाई करते हैं तो पैसा ज़्यादा लग जाता है, लेकिन स्टोरेज कम रहता है। ओके, तो मेरे पास ये Pendrive है, इसको मैं अपने लैपटॉप में यूज़ करना चाहता हूँ। तो सबसे पहले आप देखिए आपके लैपटॉप में किनारे किनारे यूएसबी पोर्ट दिया होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे लैपटॉप में किनारे किनारे दो यूएसबी पोर्ट दिया हुआ है, एक एचडीएमआई केबल है और ये अलग पोर्ट है। ओके, तो यहाँ पर दो पोर्ट दिया हुआ है, दो पोर्ट इस बगल में दिया हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं एक पोर्ट यहाँ पर दिया हुआ है। तो जहाँ पर भी आप चाहें अपने Pendrive को लगा सकते हैं। तो जो यूएसबी पोर्ट है उसमें आपको अपने इस Pendrive को लगा देना है। तो मैं इसको लगा देता हूँ। जैसे आप अपने Pendrive को यूएसबी पोर्ट में लगाएंगे आपके लैपटॉप में एक नोटिफिकेशन आ जाएगा और आवाज़ भी आएगी, यानी कि हमारा Pendrive लैपटॉप में कनेक्ट हो गया है। अगर आपके पास Computer है तो Computer के सीपीयू में देखिए आपको यूएसबी पोर्ट दिखेगा, उसमें आप Pendrive लगा दीजिए। अब Pendrive लग गया है। अब इसको हम कहाँ से देख सकते हैं, कैसे यूज़ कर सकते हैं, चलिए ये देख लेते हैं। तो आपको सबसे पहले अपने लैपटॉप के दिस पीसी में आ जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार से आपको दिस पीसी का आइकन दिखेगा, इसको आप ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं डबल क्लिक करके ओपन कर लेता हूँ। दिस पीसी में आने के बाद यहाँ पर आपको किनारे में दिस पीसी का ऑप्शन दिखेगा, आपको इसी पर क्लिक करके रखना है। यहाँ देखिए दिस पीसी लिखा हुआ है, इसी पर आप क्लिक करके रखिएगा। फिर यहाँ पर आपके सभी स्टोरेज डिवाइसेज आ जाएंगे, जो लोकल डिस्क है, जो आपका हार्ड ड्राइव है, या आपने कोई एसएसडी लगाया होगा तो वो आ जाएगा। और आपका जो Pendrive है वो लास्ट में आपको शो होगा, उसका नाम होगा यूएसबी ड्राइव या फिर फ्लैश ड्राइव। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं अट्ठाईस जी बी दिखा रहा है, मेरा बत्तीस जी बी का है, लेकिन कुछ स्टोरेज ये ऑटोमेटिक रिजर्व कर लेता है, वो शो कभी नहीं करता है। दो चार जी बी हमेशा ये रिजर्व कर लेता है। कहीं पर भी आप अपने Pendrive को लगाएंगे तो कुछ जी बी नहीं दिखेगा।
अब यहाँ पर हमारा Pendrive लग गया है। अब इसमें जाने के लिए आपको क्या करना है, इस पर डबल क्लिक करना है अपने माउस से। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पहले से ही कुछ फाइल्स इसमें रखा हुआ है। पहले मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। यहाँ से मैं कंट्रोल ए कर लेता हूँ, उसके बाद कंट्रोल डी। ओके, तो मैंने इसको डिलीट कर दिया। अब देखिए मेरा जो Pendrive है वो एकदम एम्प्टी हो चुका है, एकदम से खाली है। इसमें अट्ठाईस जी बी तक का स्टोरेज मैं भर सकता हूँ, कोई भी मूवी, फाइल, वीडियो वगैरह। अब अगर आप अपने लैपटॉप से कोई भी फाइल अपने Pendrive में डालना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपने लैपटॉप के फोल्डर में चले जाना है। तो यहाँ पर मेरे पास कई सारे फोल्डर्स हैं लैपटॉप में। मैं यहाँ वीडियोज़ वाले फोल्डर में चला जाता हूँ और वीडियोज़ वाले फोल्डर में यहाँ देखिए मेरे पास कुछ वीडियो है। यहाँ देखिए मेरे पास दो वीडियो है, इसको मैं अपने Pendrive में डालना चाहता हूँ। तो इसको पहले हम लोग कॉपी कर लेते हैं। तो कॉपी करने के लिए क्या करना है, इस वीडियो पर क्लिक करना है, ये सिलेक्ट हो गया। उसके बाद कंट्रोल सी दबा देना है, ये वीडियो कॉपी हो जाएगा। अगर आपको दोनों वीडियो कॉपी करना है तो आपको कंट्रोल बटन को दबा कर रखना है और इस वीडियो पर भी क्लिक कर दीजिए, ये वीडियो भी सिलेक्ट हो जाएगा। दोनों वीडियो सिलेक्ट हो गया। इसको कंट्रोल सी करके कॉपी कर लीजिए या फिर इस पर माउस का कर्सर रख कर माउस का राइट बटन दबाइए, फिर नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा कॉपी का। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो भी आपका ये फाइल कॉपी हो जाएगा। ओके, अब इसके बाद आपको आ जाना अपने Pendrive में। तो आप चाहें तो यहाँ बैक करके भी आ सकते हैं, यहाँ से बैक कीजिए, उसके बाद यहाँ से आकर आप Pendrive को ओपन कर सकते हैं, या फिर यहाँ बगल में देखिए आपको बहुत सारे फाइल्स शो होंगे, तो यहाँ नीचे आपको आपका स्टोरेज डिवाइस भी शो हो जाएगा। यहाँ देखिए हमारा यूएसबी ड्राइव शो हो रहा है, इस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट अपने Pendrive में जा सकते हैं। अब यहाँ पर आपको इस फाइल को पेस्ट कर देना है। आप कंट्रोल we दबा दीजिए तो भी आपका फाइल पेस्ट होने लग जाएगा, या फिर कहीं खाली जगह पर माउस का कर्सर रखकर माउस का राइट बटन दबाएंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा पेस्ट का। जैसे आप पेस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपका फाइल आपके Pendrive में पेस्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए मेरे Pendrive में ये फाइल पेस्ट हो गया है। अब अगर मान लीजिए आपके Pendrive में कोई फाइल पड़ा हुआ है, कोई फ़ोटो है, कोई वीडियो है, उसको आप अपने लैपटॉप में डालना चाहते हैं तो क्या कीजिए, उसको एक बार सिलेक्ट कीजिए उस फाइल को, फिर कंट्रोल सी दबा दीजिए, कॉपी हो जाएगा। अगर आपको कॉपी करना पेस्ट करना नहीं आता है तो इस पर मैंने एक प्रॉपर वीडियो बनाया है, उसको जाकर आप देख सकते हैं, आपको कॉपी पेस्ट आ जाएगा। तो इसको मैंने कॉपी कर लिया है। अब इसको आप जहां पर भी रखना चाहते हैं, अपने लैपटॉप में जिस भी फोल्डर में डालना चाहते हैं उस फोल्डर में चले जाइए, या फिर आप डेस्कटॉप पर रख सकते हैं। यहाँ पर हम लोग डेस्कटॉप पर आ जाते हैं। अब यहाँ कहीं भी खाली जगह पर माउस का कर्सर रखकर माउस का राइट बटन दबाना है, फिर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा पेस्ट का। यहाँ पेस्ट पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये फाइल यहाँ पेस्ट हो जाएगा। ओके, तो इस प्रकार से आप अपने Pendrive के फाइल्स को अपने लैपटॉप में डाल सकते हैं। अगर आप अपने Pendrive में कोई फोल्डर बनाकर उसमें फाइल्स को रखना चाहते हैं तो यहाँ ऊपर आप किनारे में देखिए आपको फोल्डर्स का एक आइकन दिखेगा। यहाँ देखिए आपको एक छोटा सा फोल्डर का आइकन दिख रहा होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके Pendrive में एक फोल्डर आ जाएगा। अब आप इस फोल्डर का कुछ भी नाम रख सकते हैं, मैं यहाँ पर न्यू फोल्डर ही रहने देता हूँ। अब आप इस फोल्डर में जो भी फाइल रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं। चलिए यहाँ से हम लोग चले जाते हैं पिक्चर्स वाले फोल्डर में।
और यहाँ से हम कुछ फ़ोटो ले लेते हैं। यहाँ पर देखिए कई सारे फ़ोटो हैं, तो यहाँ से मैं दो तीन फ़ोटो कॉपी कर लेता हूँ। मैंने ये देखिए चार फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद मैं कंट्रोल सी करके कॉपी कर लेता हूँ। अब यहाँ से हम लोग बैक आ जाते हैं अपने Pendrive में। ओके, यहाँ से Pendrive को हम लोग ओपन कर लेते हैं और ये जो फोल्डर है Pendrive का, इसमें हम फ़ोटो रखना चाहते हैं। तो इस फोल्डर को डबल क्लिक करके ओपन करना है और यहाँ पर कंट्रोल we कर देना है। तो हमने जो भी फ़ोटो कॉपी किया है वो यहाँ पर आकर पेस्ट हो गया। इसको हम थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। ये आप देख सकते हैं जो भी फ़ोटो हमने कॉपी किया था वो यहाँ पर आ चुका है। तो इस प्रकार से आप फोल्डर बनाकर भी अपने Pendrive me files को रख सकते हैं। आप अलग-अलग फोल्डर बना सकते हैं। अगर आप वीडियोस के लिए अलग फोल्डर बनाना चाहते हैं तो यहाँ फोल्डर पर क्लिक कीजिए और इस फोल्डर का नाम रख दीजिए वीडियो। तो मैंने वीडियो नाम का फोल्डर बना दिया, ये आप देख सकते हैं। और ये जो वीडियो है इसको मैं इसमें डाल देता हूँ। तो इसको पहले सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद ड्रैग एंड ड्रॉप करके इस फोल्डर में मैं डाल देता हूँ। अब देखिए जो हमारा वीडियो है वो इस फोल्डर में आ गया। ये देखिए यहाँ फोल्डर में हमारा वीडियो आ चुका है। अब अगर मान लीजिए आप कोई भी सॉन्ग वाला फोल्डर बनाना चाहते हैं तो यहाँ फोल्डर पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आप सॉन्ग लिख दीजिए। अब सॉन्ग का फोल्डर बन गया। आप जो भी गाना इसमें रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं। चलिए यहाँ से हम लोग आ जाते हैं म्यूज़िक वाले फोल्डर में। यहाँ से हम बैक कर लेते हैं और यहाँ पर देखिए मेरे पास म्यूज़िक का एक फ़ोल्डर है। यहाँ पर मेरा म्यूज़िक पड़ा हुआ है, इसमें हम लोग चले जाते हैं और ये जो दो गाना है इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ से सिलेक्ट करते हैं, कंट्रोल सी कर लेते हैं। इसके बाद वापस हम लोग अपने Pendrive में आ जाते हैं और ये जो गाना वाला फोल्डर है इसको हम ओपन करते हैं और यहाँ पर मैं गाना पेस्ट कर देता हूँ। तो देखिए हमने जो गाना कॉपी किया था वो गाना भी हमने यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। तो इसी प्रकार से आप अपने Pendrive में और भी अलग-अलग प्रकार के फोल्डर्स बना सकते हैं। वीडियोस के लिए अलग, गाना के लिए अलग, डॉक्यूमेंट के लिए अलग, डाउनलोड्स के लिए अलग, और उसमें आप अलग-अलग फाइल्स रख सकते हैं। Pendrive को आप और भी तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। Pendrive को आप बूटेबल ड्राइव बना सकते हैं। Pendrive को आप विंडोज़ इंस्टॉल करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। Computer या लैपटॉप फॉर्मेट करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। वायरस एंटीवायरस डालने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो अपने Pendrive में कोई भी डेटा रखकर उसमें लॉक लगा सकते हैं, पासवर्ड, और जब भी कोई उसको ओपन करने की कोशिश करेगा तो उसको उसमें कुछ भी डेटा नहीं मिलेगा जब तक वो पासवर्ड एंटर नहीं करेगा। तो Pendrive बहुत ही कमाल की डिवाइस है। इसको आप एक पर्सनल स्टोरेज की तरह यूज़ कर सकते हैं। इसमें आप कोई भी फाइल या डॉक्यूमेंट कैरी कर सकते हैं और इसमें आप पासवर्ड वगैरह लगाकर उसको प्रोटेक्टेड रख सकते हैं। तो Pendrive का बहुत ज़्यादा यूज़ है, मैंने आपको जितना हो सका उतना बता दिया है। इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है Pendrive से रिलेटेड, तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और हाँ, अगर आपके पास अभी तक कोई Pendrive नहीं है और आपके पास लैपटॉप Computer है तो आपके पास Pendrive ज़रूर होना चाहिए। जिसके पास भी लैपटॉप या Computer है उसको Pendrive की ज़रूरत लगी जाती है, तो आप Pendrive बाई कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, अगर आप चाहें तो वहाँ से भी बाई कर सकते हैं। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।